नमस्कार, आज हम कक्षा नौ में गणित में प्रश्नावली एक दशमलव एक सीखेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है? क्या इसे आप पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू पूर्णांक है और q is not equal to zero है? आंसर है हाँ, क्योंकि हम जीरो को पी बटे क्यू स्वरूप में लिख सकते हैं। जीरो को किसी भी संख्या से भाग देंगे तो उत्तर में क्या आएगा? जीरो, अर्थात जीरो बट्टे तीन बराबर जीरो, जीरो बट्टे पाँच बराबर जीरो आदि। और इस प्रकार शून्य एक परिमेय संख्या है, क्योंकि हम उसको पी बट्टे क्यू स्वरूप में दर्शा सकते हैं, जीरो बट्टे तीन, जीरो बट्टे पाँच आदि। प्रश्न नंबर दो देखिए बच्चों, बहुत ही आईएमपी प्रश्न है। ऐसे प्रश्न आपको आते हैं, दसवीं में भी आएंगे ये प्रश्न। तीन और चार के बीच की छह परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखना परिमेय संख्याएं कहा है। तीन और चार के बीच संख्या रेखा पर कई संख्याएं संभव हैं, जिनमें से हमें इनके बीच की संख्या, अब परिमेय है इसका मतलब अंश बट्टे हर पी बट्टे क्यू स्वरूप में संख्याएं हो सकती हैं। तो पहला है दोनों का जोड़ बट्टे दो, ये पहली पद्धति है। दो तीन पद्धति से हम ये सवाल कर सकते हैं, लेकिन एक सरल पद्धति ये है। इसमें सबसे पहले तीन और चार का जोड़ बट्टे में दो, अर्थात सात बट्टे दो। उसी प्रकार से सात बट्टे दो और तीन, उन दोनों का जोड़ बट्टे दो, यानी सात बट्टे दो प्लस तीन बट्टे में दो। अर्थात अर्थात ये होगा कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो, सात बट्टे दो और तीन, इसमें सात के बट्टे में दो है लेकिन तीन के बट्टे में दो नहीं है, बराबर। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे दो का गुणा तीन से करेंगे, अर्थात तीन दूनी छः, सात प्लस छः बट्टे में दो और उसके बट्टे में दो, अर्थात तेरह बट्टे दो गुणे दो यानी तेरह बट्टे चार। इसी प्रकार से सात बट्टे दो का जोड़ चार और बट्टे में दो, सात बट्टे दो प्लस चार बट्टे में दो। अब दो का गुणा सीधा चार में कर देंगे, दो चौके आठ, सात प्लस आठ बट्टे में दो और उसके बट्टे में दो, अर्थात सात और आठ पंद्रह, पंद्रह बट्टे दो गुणे दो यानी पंद्रह बट्टे चार। इसी तरह से पंद्रह बट्टे चार प्लस चार बट्टे दो और तेरह बट्टे चार प्लस तीन बट्टे दो, इस तरह से पूरा सवाल हम कर सकते हैं। इसके अलावा एक दूसरी भी सरल पद्धति है। इस सरल पद्धति को हम सीधे सीधे भी लिख सकते हैं। देखो इसमें एक और स्टेप, दो आंसर दिए हुए मैंने।
पहला आंसर दिया है जो हमारे यहाँ पर उत्तर आया है पच्चीस बट्टे आठ और इकतीस बट्टे आठ, तो हम पच्चीस बट्टे आठ, छब्बीस बट्टे आठ, सत्ताईस बट्टे आठ, अट्ठाईस बट्टे आठ, उनतीस बट्टे आठ, तीस बट्टे आठ, ये भी संभव है। और इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास था तीन, क्या था यहाँ पर हमारे पास तीन, तीन और चार, तो तीस, तीन का गुणा दस से करेंगे बट्टे में दस, तो तीस बट्टे दस और चालीस बट्टे दस, यानी इकतीस बट्टे दस, बत्तीस बट्टे दस, तैंतीस बट्टे दस से लेकर छत्तीस बट्टे दस तक भी हम लिख सकते हैं।